नमस्कार साथियों, आप सबका पुनः स्वागत है SHRADDHA ASTRO-JYOTISH में। तो आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Brihad Parashar Hora Shastra के सूत्र, उनका सरल हिंदी अर्थ क्या कहता है। तो जब भी हम बात करते हैं लग्न प्रभाव, प्रथम भाव, लग्नेश, तो इसका मतलब होता है कि हम व्यक्ति का जो फर्स्ट इंप्रेशन है उसकी बात कर रहे हैं। और वैसे जो मुख्य ग्रह हैं, माने यदि हम राहु केतु को थोड़ी देर छोड़ दें तो मुख्य मुख्य ग्रह का वर्णन तो हम जानते हैं, माने सूर्य का स्वभाव कैसा है, मंगल का स्वभाव कैसा है, बुध का स्वभाव कैसा है, गुरु का स्वभाव। तो जो ग्रह वहां बैठा हुआ है वो त्वरित प्रभाव यानी इंस्टेंटेनियस इंपैक्ट में तो वो ग्रह ऐसा लगेगा जैसे हावी हो गया। लेकिन जब हम बात करते हैं रिजल्टेंट की, रिजल्टेंट निर्भर करता है उस लग्न में बैठे जो ग्रह है उसके डिपॉजिटर पर। माने जैसे इसको आप खुद भी समझ जाएंगे जो मैं बात आपको यहां समझाना चाह रहा हूं, कि जब भी बात ऐसी आती है कि भाई कई दफा मैंने ये सुनते हुए, माने आपस में बातचीत करते हुए ऐसा या किसी astrologer को भी कहते सुना है कि भाई ये जो लग्न है, इस लग्न में जो ग्रह बैठा है उसका प्रभाव ज्यादा होगा या लग्न का प्रभाव ज्यादा होगा। तो इस, इस विवाद को हम बड़ी सरलता से समझ सकते हैं कि भाई देखिए, एक नंबर यहां लिखा हुआ है और गुरु महाराज यहां बैठे हुए हैं, तो गुरु महाराज बैठे हुए हैं इस कारण से हम इसको गुरु का लग्न तो नहीं कहेंगे, कहा तो इसको सदैव मेष लग्न ही कहा जाएगा। और मेष लग्न का जो उसका जो नेचर है वो फाइनली वही जीत पाएगा। आपको ये बात समझ में आ रही है? यानी किसी भी ये के लग्न के लिए मान्य नहीं है, किसी भी भाव में जब कोई ग्रह बैठता है वो प्रभाव तो जमाता ही जमाता है, लेकिन विजयी वो होगा जो उस घर का मालिक होगा, जिसके पास लैंड के ऑफिशियल कागजात हैं वही विजयी माना जाएगा। कोई रेंटेड जो है बेशक से वो बहुत बढ़िया प्रभाव जमा कर बैठा है, लेकिन जब कोई कंक्लूजन की बात आएगी, कोई विनिंग स्पिरिट यस नो करना होगा, कहीं फेल और पास का निर्णय होना होगा, तो वो जो सिटिंग एलिमेंट है केवल अपने बल पर वो डिक्लेरेशन नहीं कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास ऑफिशियली उस, उस लैंड का ओनरशिप नहीं है। तो ये आपको बात समझ में आ रही है किसी भी भाव के लिए। जैसे मान लीजिए यहां पर गुरु महाराज बैठे हैं तो कई दफा आपने भी ये इसको इस ये संकट कई बार हम फंस जाते हैं कि भाई गुरु का भाव प्रभाव माने या shani का भाव प्रभाव माने। पहला इंप्रेशन यहां गुरु का जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं। लेकिन जब डिक्लेयर किया जाएगा, फेल और पास का निर्णय किया जाएगा, कोई बच्चा सेशनल टेस्ट में फेल या पास हो रहा है, इसका मतलब ये नहीं है कि भाई वो फाइनल एग्जाम में भी खराब रिजल्ट ही देगा। कई दफा एकदम विपरीत रिजल्ट आ जाता है। इसी प्रकार से यदि हम किसी भाव की बात करेंगे तो डिपॉजिटर के पास पासिंग और फेल करने का जो बल है वो उसी के पास है। ठीक हो गया। तो हम इसको क्या बोलते हैं, हम इसको गुरु बैठे इस कारण से गुरु का लग्न तो नहीं कह देते हैं, रहेगा ही मेष लग्न ही। तो, तो मैं जैसे बता रहा था, जो सात ग्रह जो मुख्य ग्रह उनका स्वभाव तो हम जानते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा आ, समस्या होती है राहु केतु के स्वभाव को समझने में। जब कोई लग्न में शैडो प्लैनेट आ जाता है, खास करके राहु, क्योंकि केतु तो है थोड़ा सा अंतर्मुखी, वो ज्यादा अपने आप को समाज में दिखाना नहीं चाहता है, इसलिए केतु को आ, बहिर्मुखी नहीं माना जा रहा, तो जो लग्न का प्रभाव है वो ज्यादा दिखाई देता है। लेकिन जब राहु बैठा हो तो राहु कोई किसी भी लग्न अनुसार रूप बदलता है, और कई बार तो व्यक्ति धोखा खा जाता है कि यार ये वाकई ही तुला लग्न है कि ये कोई और लग्न है, क्योंकि रूप बदलने में माहिर ग्रह है राहु केतु। लेकिन केतु का जो रूप बदलना है वो अंतर्मुखी होकर, माने कोई ऐसा आ, अपने आप में ही रह, रहते रहना, ये जो आंतरिक बदलाव है, अंदर रहते हुए अंतर्मुखी होकर आज बहुत शांत ईश्वर के प्रति चले जाना, या अंतर्मुखी होकर आज सांसारिक दृष्टि से अपने आप को एकांत में कैद कर लेना, संसार की दृष्टि से किसी से बात ना करना, तो ये वाला जो स्वरूप है केतु की दृष्टि, क्योंकि लग्न अपने आप को, माने लग्न का मूल स्वभाव क्या है, अपने आप को बताना ना कि छुपाना। तो लग्न में राहु बैठा है तो वो डिकोड करना थोड़ा कठिन हो जाता है। केतु क्योंकि वो ज्यादा एक्सप्रेसिव नहीं है, इसीलिए उस पर ज्यादा दिक्कतें नहीं आती कि भाई जैसे तीन नंबर लग्न यहां है और यहां केतु है, तो केतु क्योंकि जैसे मैंने बोला है वो कम शब्दों में अपनी बात रखता है, लेकिन तीन नंबर माने जेमिनाई, राजकुमार का वो रूप जो थोड़ा सा हास्य विनोद करना पसंद करता है, यही फाइनली रिजल्ट अपने को मिलेगा। लेकिन इसी में यदि केतु की बजाय हम बिठा दें राहु महाराज को, अभी थोड़ा सा ये कॉम्प्लेक्स हो गया, माने तीन नंबर यहां है और यहां राहु महाराज बैठ गए। अब वो तो रूप बदल सकता है, जैसा चाहे प्रभाव वैसा वो अपना रूप बदल सकता है। नो डाउट हम फाइनली रिजल्ट तो तीन नंबर का ही मिलेगा, लेकिन केवल फर्स्ट इंप्रेशन से ऐसे व्यक्तियों को, ऐसे व्यक्तियों की था पाना, ऐसे व्यक्तियों को एनालाइज कर पाना कठिन हो जाता है। ठीक हो गया। राहु कई बार बहुत बहिर्मुखी है, इसको डार्क साइड का कमांडर भी माना जाता है। तो ऐसा भी लगता है यार ये तो बहुत आ, एक जैसे आ, एक कमांडर टोन है वैसी है, लेकिन तीन नंबर की तो कमांडर टोन नहीं है। तीन नंबर मानी जेमिनाई, वो तो एक हास्य विनोद करने वाला ग्रह है, लेकिन राहु बहुत डिप्लोमेट है, तो वो रूप फट से बदल लेता है, अपनी बात को मनवाने के लिए वो कोई भी रूप बदल सकता है। आप समझ सकते हैं, राजा तक को ग्रहण लगाने की ताकत राहु के पास है। तो ये जब लग्न में राहु केतु जब बैठते हैं तो इनको डिकोड करने में हमें काफी ज्यादा मशक्कत या मेहनत करनी पड़ती है। अदरवाइज आप जानते हैं जो ग्रह बैठा होगा उसका प्रभाव भी हम देखेंगे, और जो डिपॉजिटर है या जो लग्नेश है उसका प्रभाव तो सबसे ज्यादा महत्व का होगा। तो अभी शायद ये वाला आपको डाउट क्लियर हुआ। कई लोगों ने ये ये प्रश्न बार बार किया कि ग्रह बैठा है उसका महत्व ज्यादा माने जो उसका डिपॉजिटर उसका महत्व, तो उसका उत्तर आपने स्वयं ही समझ लिया, माने मैंने कोई बहुत ज्यादा आ, अपनी तरफ से ऐड किया हुआ ऐसा नहीं है, आप खुद ही समझ गए कि हम जिस भी भाव में जो नंबर पड़ता है, जैसे यहां दस नंबर पड़ा तो हम बोलेंगे दस दशम भाव किस क्या है, मकर राशि। तो मकर राशि फाइनली ये डिक्लेयर करेगा जीत और हार का फैसला इसी के हाथ में। लेकिन हाँ, सिटिंग एलिमेंट भाई, जैसे मान लीजिए यहां मंगल बैठा है तो मंगल का प्रभाव भी आंका जाएगा। और एक जो एक्सेप्शनल केसेस है वो भी हमने बताए थे, जो किसी राशि में ग्रह उच्च का होता है वो राशि का स्ट्रक्चर उसको बहुत पसंद होता है, तो वो राशि के अनुसार ही कार्य करता है। इसीलिए ये एक्सेप्शनल केस हो जाते हैं जब कोई ग्रह उच्च का होकर किसी राशि में बैठता है तो वो अकेला अपने दम पर भी पास कराने का मादा रखता है। ठीक हो गया, तो ये बात समझ में आई। हम shani को अभी ना भी देखें तभी भी ये बात समझ में आ जाएगी कि मंगल एग्जीक्यूट कर रहा है दशम भाव से, तो मंगल की दशाओं में ऑफिस संबंधी फायदा तो होगा ही होगा। आपको ये बात समझ में आ रही है, क्योंकि वो उसका उस राशि का जो स्ट्रक्चर है, उस राशि का स्ट्रक्चर मंगल को shani से भी ज्यादा अच्छा लगता है। इसी प्रकार से आप जानते हैं, मान लीजिए ये हमारा आ, हम सैलरी के बारे में बात कर रहे हैं, तो यहां पर सूर्य महाराज बैठे हुए हैं।
सूर्य को इस राशि का स्ट्रक्चर मंगल से भी ज्यादा अच्छा लगता है। मेष राशि मंगल की राशि है, तो जब सूर्य की दशा चलेगी तो बिना मंगल को देखे भी, यानी मंगल कमजोर है तभी भी हम कह देंगे भाई आपका सैलरी संबंधी विषय एकदम उसका कोई प्रॉब्लम है, एकदम शॉर्ट आउट हो जाएगी प्रॉब्लम, क्योंकि अकेला सूर्य ही वो चीज उस, वो उसको पास कराने का दम रखेगा फिर, क्योंकि वो उस राशि के लिए जितना ज्यादा कर सकता है करेगा। आपको ये बात अब तक समझ में आ गई होगी अगर आपने हमारे पुराने वीडियो देखे हैं। राशि का अपना एक अलग स्ट्रक्चर है, वो हमें जानना होगा। ग्रह बेशक से जैसे दो ग्रहों में कई दफा मैत्री भी होती है, लेकिन दोनों माने दोस्त हैं, फिर भी दोनों दोस्त जरूरी नहीं है कि भाई वो उसका घर है तो उसको पसंद ही होगा। जैसे चंद्रमा और मंगल मित्र हैं वैसे, लेकिन मंगल चंद्रमा का घर माने कर्क राशि में डेबिलिटेटेड, अपने आप को सैड महसूस करता है। इसी प्रकार से चंद्रमा मंगल के घर वृश्चिक में अपने आप को सैड महसूस करता है। तो बड़ी विचित्र बात है। तो केवल ये कह देना कि भाई ये मंगल इसका लॉर्ड है तो इसलिए उसका स्ट्रक्चर भी उसी प्रकार का होगा, चूक हो सकती है इस बात पर। तो आपको एक राशि का एक अलग स्ट्रक्चर वो समझना है। मकर आगे से कैसा दिखता है, दिखने में एक एक भेड़ के जैसा समझ लें, एक हिरन के जैसा समझ लें, एरीज के जैसा समझ लें। आगे से दिखने में ये एरीज की तरह दिखता है मकर राशि, और इसका जो पिछला हिस्सा है वो एक क्रोकोडाइल के जैसा है, मगर के जैसा है। तो ये मंगल का फेवरेट हाउस बन जाता है। तो ठीक हो गया। बट फिर भी हम जब जनरल बात करेंगे तो हम यही बात रखेंगे, राशि तो लॉर्ड इसका shani ही है, हम लॉर्ड नहीं बदल देंगे। मंगल यहां बैठा है तो हम ये नहीं कह देंगे भाई इसका लॉर्डशिप ही बदल गया, लॉर्ड तो इसका shani ही रहेगा। ठीक हो गया। तो जो एक्सेप्शनल केसेस होते हैं, यानी विशेष जो बातें हैं उनको अलग कैटेगरी में लिखना है। लेकिन सामान्यतः जब भी सामान्य कोई जनरल बातचीत चल रही होगी तो हम यही कहेंगे कि भाई लॉर्ड को देखना है, इसके सिटिंग एलिमेंट तो ठीक है देख रहे हैं हम, लेकिन फेल और पास का निर्णय लॉर्ड ही करेगा। अब जो आज के लिए हमने सूत्र लिए हैं तो उसमें हमें विवेक से काम लेना है। कुछ ऐसे सूत्र हैं जो आ, प्राचीन समय कई जगह एकदम फिट बैठते थे, लेकिन अभी देश काल पात्र अनुसार उसको अपने विवेक से अच्छी astrology जो सलाह हमें जरूर लेनी है। ठीक हो गया, तभी वो फिट बैठेगा या हम इसका बार बार अभ्यास करें। वो मैंने कई दफा बताया कि जैसे लग्नेश का बारहवें भाव में, त्रिक भाव में जाना हम शुरुआत में अच्छा नहीं मानते थे, ठीक हो गया। लेकिन अभी कई स्पेशल ऐसे प्रोफेशन अभी अभी हाल ही में कह लें या पिछले साठ सत्तर सालों में ज्यादा वो उनको तवज्जो मिला है, इंपॉर्टेंस मिला है, ठीक हो गया। सारे व्यक्ति तो जैसे ग्राम क्षेत्र में पहले भारत की देश की यदि बात कर लें तो अपने सौ साल पहले तक गांव में ही रहते थे सभी, अपने ही क्षेत्र में, वहीं उत्पादन वहीं, तो ये आयात और निर्यात वाला पार्ट बहुत कम आबादी का बहुत कम व्यक्ति इस्तेमाल करता था। लेकिन अभी चार्ट ऐसे बहुत आने लगे हैं जहां लग्नेश हमारा बारहवें भाव में चला गया है, लग्नेश हमारा तीसरे भाव में चला गया, लग्नेश हमारा नवम भाव में चला गया, तो अब हम उसको देश काल पात्र अनुसार अच्छा समझ रहे हैं, ठीक हो गया। तो ये थोड़ा अपना विवेक यहां इस्तेमाल करना है। तो क्या कहते हैं, भौतिक सुख सुविधाएं, ध्यान रखना है। लग्न वैसे हमारा आ, हम शरीर मानते हैं, ठीक हो गया, लग्न को अपना शरीर मानते हैं। शरीर संबंधी सुख कह ले, हमारा फर्स्ट इंप्रेशन, हमारा फर्स्ट आउटलुक, अंदाजा लगाना हो तो लग्न यानी फर्स्ट हाउस, ये फर्स्ट हाउस होता है, ठीक हो गया। जिन लोगों को नहीं पता ध्यान रखना है, हम ये पहला भाव गिनेंगे, फिर यहां से एंटी क्लॉकवाइज चलेंगे, दूसरा तीसरा, इस प्रकार आगे बढ़ेंगे। तो हमारे भौतिक सुख सुविधाओं की दृष्टि से हम लग्न को इंपॉर्टेंस देते हैं। लग्नेश किसी अशुभ ग्रह के साथ युति में हो या आठवें, छठे या बारहवें भाव में हो तो शारीरिक सुख में कमी आएगी। अगेन इस बात को समझना है, अगर कोई व्यक्ति तपस्वी है, वॉलेंट्री वो अपने मन से तप करना चाहता है, तो सांसारिक जो व्यक्ति है जिसकी बुद्धि केवल सांसारिक सुख सुविधाओं या भोग में लगी है, उसको लग सकता है यार भाई लग्नेश इस आठवें भाव में बैठ गया तो उसको तो इसके लिए तो ये दुखी है, लेकिन उसने तप को स्वयं चुना है। यानी अगर वो बहुत बड़े ऐसे आपको astrologer भी मिलेंगे, ऐसे बहुत बड़े सॉफ्टवेयर इंजीनियर भी हैं वो, जिनका आठवें भाव से कई ग्रहों का एग्जीक्यूशन है, और हमारे एक मित्र भी हैं जिनका लग्नेश आठवें भाव से एग्जीक्यूट कर रहा है, तो उन्होंने तपस्या को, वो खुद एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर है, उन्होंने तपस्या को अपने जीवन का हिस्सा बना लिया है। यानी जीवन में उस वो जो चाहे भोग ले सकते हैं, लेकिन उनको वो चीज पसंद नहीं है, उनको तप करना पसंद है। तो अब आप इस इस चीज का भी आपको विचार करना है, केवल इसका नेगेटिव ही अर्थ नहीं लगाना है कि भाई लग्नेश आठवें भाव में चला गया तो भाई इनके तो जीवन से सांसारिक सुख निकल गया। अगर व्यक्ति खुद चाहता है कि नहीं मुझे आ, मैं भोग की वस्तु कोई भी खरीद सकता हूं, लेकिन मैं भोग की वस्तु से मुझे भय लगता है, मैं संसार के स्ट्रैप में ज्यादा फंसना नहीं चाहता, सक्षम होने के बाद भी, तो ये फिर एक बहुत बढ़िया संयोग माना जाएगा। ठीक हो गया। तो इसको अच्छे से डिकोड करना है, अच्छे से समझना है। लेकिन प्रथम दृष्टया ये बात तो हम कह सकते हैं कि जिसको सांसारिक दृष्टि से भोग या लग्जरी आइटम्स माना जाता है, वो व्यक्ति उनसे बचने का प्रयास करता है। आठवें भाव में अशुभ ग्रहों के साथ यदि युति हो रही है, छठे भाव में या बारहवें भाव में, ठीक हो गया। यदि वह कोण या त्रिकोण में हो तो शरीर को हर समय सुख सुविधाएं मिलती रहेंगी। और यदि लग्नेश एक, चार, सात, दस में है या एक, पांच, नौ में है तो उसको सुख सुविधाएं मिलती रहेंगी। और उसमें भी हम थोड़ा सा अंतर कर सकते हैं, यदि वो एक, पांच, नौ में है तो व्यक्ति स्वयं उसके लिए कुछ नहीं कर रहा है, क्योंकि हम एक, पांच, नौ को लक्ष्मी त्रिकोण बोलते हैं, वो अपने आप ही बिना ज्यादा प्रयास के पूर्व जन्मों के पुण्यों से अनायास ही हमें मिल जाता है। और जब भी हम लग्नेश को कोण में बिठाएंगे या डायमंड हाउसेज में या विष्णु हाउसेज में बिठाएंगे तो हम कहेंगे वो बल से प्राप्त किया जाने वाला यश है, यानी वो यश तो उसको मिलेगा लेकिन वो उसको अपने बल से प्राप्त करना होगा। तो आप इस चीज को, इस चीज का डिफरेंस कर पाएंगे ना। लेकिन कोई अगर ये समझ रहा हो कि सर हाँ लग्न का नवम में पंचम में बैठना इसका मतलब मच बेटर है, तो फिर आप एक चूक कर रहे हैं। व्यक्ति ज्यादा यशस्वी नहीं होता है अगर आप इसकी तुलना करें, लग्नेश का दशम में बैठना और उसी लग्नेश का नवम में बैठना, यदि वो फेवरेबल होकर नवम और दशम में बैठा है तो हम भाग्यशाली तो मान सकते हैं, बिना एफर्ट के उसको वस्तु मिल रही है। समाज में एक हमारी एक और भी तो इच्छा है ना, हमारा यश समाज के चारों दिशाओं में फैल जाए। वो यश जब तुलना करेंगे नवम और दशम के दृष्टि से तो उसको ज्यादा यश प्राप्त हो जाता है विष्णु हाउसेस में। बोलते हैं ना भाई, अगर लक्ष्मी को पाना है तो विष्णु को मना लीजिए। विष्णु को मनाना थोड़ा सा कठिन है, लेकिन अगर विष्णु मान जाए, हमारे आ, हमारा जो हमारा रूटीन वर्क हमारा ऐसा है कि विष्णु अगर प्रसन्न हो जाए लक्ष्मी अपने आप आ जाती है, लेकिन उनको मनाना थोड़ा कठिन जान पड़ता है। ऐसा ही कुछ सेंट्रल हाउसेस का बल है। भाई विष्णु अमला, इसको तो कोई डिनाई नहीं कर सकता है कि हम विष्णु जी को यदि मना लें तो लक्ष्मी स्वयं आ जाती है। लेकिन हमारी प्रवृत्ति क्या है कि भाई अगर हमें सांसारिक वस्तुओं का भोग, माने हमारे पास धन लक्ष्मी है तो वो तो हम आसानी से उसका उपभोग कर सकते हैं। तो ये एक इस चीज को अच्छे से समझना है। वाकई यदि कोई जीत हासिल करना चाहता है तो विष्णु हाउसेस की तो कोई तुलना ही नहीं है, लेकिन ये पापड़ बेलना पड़ता है विष्णु हाउसेस के बल को कैश कराने के लिए। यश ऐसे तो मिलता नहीं है कि भाई आप राजा के बेटे हैं तो आपको यश मिल जाएगा। आप राजा के बेटे हैं अच्छी बात है, लेकिन आपको वो प्रूव करना पड़ेगा कि आप सच में राजा बनने के लायक हैं कि नहीं है। और जब आप वाकई प्रूव कर देते हैं, इसका मतलब विष्णु हाउसेस का बल है। और आप राजा के बेटे हैं, आपको मान सम्मान यश सब मिल रहा है, लेकिन वो जो यश चारों दिशाओं में फैल जाता है, वो यश वाली बात फिर आप एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। ठीक हो गया। तो ये अंतर आप लोग समझ पा रहे होंगे कि विष्णु हाउसेस और लक्ष्मी हाउसेस के बल में भी अलग प्रकार का फल अपने को मिलेगा। ठीक हो गया। तो हर समय सुख सुविधाएं मिलती रहेंगी। यदि लग्नेश नीच, अब यहां भी अच्छे से समझना है, यदि लग्नेश हमारा सैड है, लेकिन मान लीजिए वो लक्ष्मी त्रिकोण में बैठकर सैड हो गया है, केंद्र हाउसेस में बैठकर सैड हो गया है, तो भी ये बड़ा विचार करके ही कोई आपको फैसला देना है। भाई आपका लग्नेश नीच का हो गया है और सुख सुविधाओं से वंचित है, ऐसा नहीं है। अगर लग्नेश डेबिलिटेटेड हो जाता है, मान लीजिए विष्णु हाउसेस में, और वो वर्गोत्तम बल से बली हो गया या नीच भंग करा लिया उसने, तो फिर वो नीच भंग करा लिया तो फिर वो मिलेगा, लेकिन पूर्वार्ध में नहीं मिलेगा। पूर्वार्ध यानी जीवन का जो ब्रह्मचर्य होता है, जीवन का वही पच्चीस छब्बीस साल तक उसको ऐसा लगेगा कि जो उसकी लाइफ की जो उसका वैगन है, उसका जो जीवन की गाड़ी है, वो धक्का स्टार्ट है, कोई धक्का लगाते हैं तो चलती है। लेकिन जैसे ही वो पच्चीस छब्बीस क्रॉस कर जाता है, कहता है यार ये लगता ही नहीं है ये वही आ, मित्र है जिसको हम सबको सपोर्ट करके चलाना पड़ता था। तो अभी आपको समझ में आ रहा है। और इसमें भी अंतर है कि अगर वो लक्ष्मी त्रिकोण में बैठकर डेबिलिटेटेड है, लक्ष्मी त्रिकोण यानी एक पांच नौ में बैठकर, माने प्रथम भाव का यदि स्वामी है फिर तो अपने हाउस में बैठकर वो डेबिलिटेटेड नहीं हो सकता है। लेकिन ये जैसे मान लीजिए हम कर्क लगन के लिए चार पांच छह सात आठ, अब कर्क लगन के लिए वो पांचवें भाव में बैठेगा चंद्रमा तो सैड हो जाएगा।
ठीक हो गया। और मंगल लग्न में बैठ गया, तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं दोनों ने राशि परिवर्तन कर लिया, या मंगल ने दृष्टि डाल दी, या सामने मंगल बैठ गया, तो कहीं ना कहीं अगर वो नीच भंग करवा लेता है तो जीवन का जो पूर्वार्ध होगा उसमें स्पेशली क्योंकि चंद्रमा जो है वो फिफ्थ हाउस एग्जीक्यूट कर रहा है, तो उसको काफी ज्यादा एकांत का सामना रिलेटेड टू डिग्री सर्टिफिकेशन करना होगा। पांचवा भाव हमारा डिग्री सर्टिफिकेशन है, हो सकता है शुरुआत में बच्चे का पेट भी खराब रहता हो, ठीक हो गया। लेकिन जैसे उसका पच्चीस छब्बीस साल वाला पार्ट खत्म होता तो फिर वो लकी कहा जाएगा, भाग्यशाली कहा जाएगा, क्योंकि वो लक्ष्मी त्रिकोण है, नीच भंग हो चुका है। फिर उसको ऐसा लगेगा यार अब तो ज्यादा एफर्ट नहीं करना पड़ता। बट अगेन इस बात का अंतर भी आप लोग समझिए, यदि वो नीच भंग कोई प्लैनेट करवा रहा है चौथे भाव में बैठकर, तो चौथा भाव या केंद्र स्थान वो विष्णु हाउस है। ऐसे में व्यक्ति को मेहनत ज्यादा करनी होगी, जीवन के पूर्वार्ध में ज्यादा मिलेगा नहीं, लेकिन जब उत्तरार्ध आएगा जीवन का तो व्यक्ति का मतलब माने ये जो एक कल्चर है कि भाई हम मुझे तो एक नाइन टू फाइव का जॉब चाहिए बस, और मुझे धन प्राप्त होता रहे बस, मुझे और कोई ज्यादा यश नहीं चाहिए, ये कहां ज्यादा फिट हो रहा है कि भाई मुझे तो बस एक नाइन टू फाइव का जॉब चाहिए और मुझे अपना आ, जो भी मेरा चार लाख पांच लाख का मैंने सैलरी फिगर डिसाइड किया वो मिलता है, मुझे ज्यादा पचड़े में नहीं पड़ना है। पांचवा भाव या नवा भाव, ठीक हो गया, इसमें भी अंतर कर सकते हैं पांच और नौ में भी, ठीक हो गया। लेकिन वो कहता है कि नहीं मैं, मैं तो बिना कार्य करे रह ही नहीं सकता, मुझे तो समाज में यश भी चाहिए, ठीक है मुझे धन मिले लेकिन मैं इस यश के बिना नहीं जी सकता हूं, वो विष्णु हाउस का बल है। तो अभी आप अंतर कर पा रहे हैं, ठीक हो गया। तो ये जरूर विचार करना है कि ग्रह नीच का है लेकिन नीच भंग करा रहा है कि नहीं करा रहा है। शत्रु राशि में हो तो रोग रहता है, तो आप यहां भी समझ सकते हैं कि अगर वो शुरुआत में नीच का है तो बच्चा पूर्वार्ध में बीमार रह सकता है, जो जो उसके विषय हैं उससे संबंधित चीजों को लेकर बच्चा बीमार रह सकता है। जैसे मान लीजिए लग्नेश, क्योंकि सेरे हमारा सेरेब्रम है, हमारा कपाल, सर, तो सर की चोट भी अगर वो लग्नेश डेबिलिटेटेड है लेकिन नीच भंग हो गया है तो फिर उत्तरार्ध में परेशान होने की जरूरत नहीं। तो इस हिस्से का ध्यान हमें रखना होगा, ठीक हो गया। कोण या त्रिकोण में शुभ होने से सभी रोग दूर हो जाते हैं, ठीक हो गया। तो ये आ, मतलब ऐसा नहीं है कि आ, कोई ऐसा जादू है कि सर आप इस चीज को कैसे अंतर कर पा रहे हैं, आप लोग सब अंतर कर पा रहे हैं या कर पाएंगे। बार बार अभ्यास, भगवत गीता में यही बोलते हैं ना, हमारे पास धैर्य और अभ्यास की जो तलवार है उससे हम अपने मन को काबू कर सकते हैं। तो हमें बार बार अभ्यास करना है। तो jyotish में भी जैसे हम भगवत गीता पढ़ते ही हैं, हमारा एक चैनल है श्रद्धा वेद पुराण, वहां भी हम कोशिश कर रहे हैं कि वो प्लेलिस्ट पूरी आ, पूरी की जाए, 700 के 700 श्लोक अलग अलग आप लोगों के सामने रखे जाएं, क्योंकि बहुत मदद करते हैं ये ज्योतिष को समझने में भी। नहीं तो वो व्यक्ति समझ नहीं पाता है यार, ऊर्ध्व मूल मदशाखम अश्वत्थम प्राहुरव्यम, कि संसार रूपी वृक्ष कौन सा है, इसको उल्टा क्यों कहा गया है, वो समझ नहीं पाता है। तो इसीलिए अपने को वो भी पैरेलली समझना होगा, तभी हम उसका वास्तविक सार या निचोड़ पा सकते हैं ज्योतिष का। ठीक हो गया। तो त्रिकोण नीच में है तब भी उसका धनात्मक पॉजिटिव फल जातक को मिल जाता है यदि उसने किसी प्रकार से अपना बल वापस अर्जित कर लिया है। और ये तो बल्कि मैं तो इस चीज को ज्यादा कई दफा महत्व देता हूं, क्योंकि देखिए हम अपने एक क्या उसको क्या बोलते हैं, एक, एक एक्साइटमेंट बहुत ज्यादा में कि यार लाइफ में एकदम ऐसे आया, एकदम फिर ये वो, जिसका लाइफ शुरुआत से ही हम क्या ग्राफ बनाते हैं ना, ग्राफ प्लॉट करते हैं कि भाई जिसका लाइफ शुरुआत से ऐसा रहा है तो ऐस, ऐसा है उसमें, मतलब ठीक है ये उसकी सैलरी है और वो बढ़ता जा रहा है समय के साथ साथ। ठीक हो गया। तो माने हम इसको ग्राफ की अगर तरह प्लॉट करें, लेकिन जो अगर हमने नीच के ग्रह से जो वो हम बनाएंगे तो उसमें क्या होगा, ऐसे ऐसे ऐसे, उसके बाद ये ऐसा हाइक मिलता है उसको। शार्प राइज जो होता है वो जब ग्रह नीच के हो तो शुरुआत में व्यक्ति कुछ एक्सपेक्ट नहीं कर रहा होता है, लेकिन जैसे वो नीच भंग ट्रिगर करता है फिर वो तेजी से लेकर जाता है। तो मतलब जिसको क्या बोलते हैं, मतलब विज्ञान की भाषा में समझे, चाहे आप इसको दर्शन शास्त्र की भाषा में समझें कि भाई जब हमें खट्टा खिलाने के बाद फिर मीठा खिलाया जाता है तो फिर ये सेंसर तुरंत उस अंतर को भांप लेते हैं और हमें ज्यादा आनंद देते हैं। चीनी खाने के बाद मीठी चाय पी जाए तो कोई खास मीठी नहीं लगती है, कहता है यार वो तो कहता मीठा है उसके बावजूद भी मीठी नहीं लग रही है। लेकिन ये जो मैंने बोला नीच भंग राजयोग जो है, इसका मतलब उसको ट्रबल आया, उसको कुछ खट्टा या उसको नमकीन खिलाया गया, उसके बाद उसने मिठास जब पाई तो बहुत मीठा लगा, उसको आनंद बढ़ गया। तो जीवन मतलब माने जो आनंद की परिभाषा इसी तुलना से तो की जा सकती है कि वो सुखी है वो दुखी है। जीवन में माने संसार में यदि कहीं दुखी ना हो तो फिर हम सुखी नहीं हो सकते हैं।
सुखी तो तभी हो सकता, माने संसारिक जो परिभाषा है हमारी, जो पारलौकिक सत्य वो एक अलग विषय है, लेकिन हम तुलना करते हैं कि भाई हाँ इसके इसकी सैलरी चार हजार रुपया है, मेरी सैलरी चालीस हजार रुपया है, उसकी चार लाख रुपए है, फिर ये तुलना करते हैं, कहता है उससे तो मैं सुखी हूं, उससे लेकिन दुखी हूं। तो ये वाली जो परिभाषा, सब कुछ सबका बराबर जब होने लग जाए, धन स्टेटस, तो फिर हम अंतर कैसे कर पाएंगे। तो उस दृष्टि से मैं बता रहा था, नीच भंग में काफी देखने में आता है। यदि लग्न चंद्र अशुभ के साथ युति में हो, दृष्ट हो, शुभ दृष्टि से हीन हो, तो शारीरिक स्वास्थ्य नहीं रहेगा। अब यदि दोनों ही कहीं लग्न भी चंद्र भी पीड़ित हो ऋणात्मक रूप से, माने अशुभ ग्रह से पीड़ित हो, दृष्ट हो और शुभ दृष्टि से रहित हो हमारा लग्न, लग्नेश, चंद्रमा, तो फिर हम कहेंगे कि व्यक्ति को शारीरिक सुख के जो जो बल मिल रहे थे वो सारे यदि नदारद हैं कुंडली में, नहीं मिल पा रहा है, तो कहेंगे भाई इसको शारीरिक सुख तो नहीं मिल पाए। ठीक हो गया। तो लग्न का बल देखा, लग्नेश का बल देखा, चंद्र का बल देखा, उसके बावजूद भी यह भी देख लिया कि क्या लग्न पर कोई ऐसा, जैसे हमने जो लास्ट क्लास रिकॉर्ड की थी उसमें हमने बताया था, कहते हैं कुंडली में हजार दोष भी हैं, लग्नेश हमारा कहीं पिटा हुआ है बहुत बुरी स्थिति में, लेकिन बृहस्पति महाराज लग्न में आ गए, हमारी लॉटरी लग गई, त्वरित प्रभाव में तो बृहस्पति ने बचा लिया हमको। ठीक हो गया। तो इस प्रकार से भी अपने को निर्णय लेना है। तीसरा पॉइंट क्या कहता है, शारीरिक सौंदर्य। वो बोला ना, फर्स्ट जो हमारा इंप्रेशन है वो तो हमारा आ, हम हमारा लग्न से ही अंदाजा लगाते हैं। ठीक हो गया। ये वाला हिस्सा हमारा ये लग्न से देखा जाता है। और जैसे मैंने बताया कि ये जो बहरूपीय ग्रह है, खास करके राहु, इनको बड़ा कठिन होता है। कई दफा मैंने कई कई बार प्रयास करने की कोशिश की, भाई ये मुझे लग रहा है शायद ये तुला लग्न जातक है, कहता नहीं सर ये लग्न ये है। उसमें थोड़ी समस्या होती है जब लग्न में शैडो प्लैनेट बैठते हैं, क्योंकि ये रूप बदलने में माहिर होते हैं, तो इनको थोड़ा ज्यादा समय चाहिए इनको स्टडी करने के लिए। ठीक हो गया। शारीरिक सौंदर्य, कई बार तो ऐसे लोग, जैसे मैंने बताया कि आ, आ, कोई हम लग्न ऐसा देख लेते हैं जहां पर राहु केतु जैसा प्लैनेट शत्रुवत होकर बैठा है। मान लीजिए सिंह लग्न में राहु बैठा है, आप जानते हैं अग्नि तत्व में शुरुआत में थोड़ा सा संकट होता है, तो ऐसे लोग कभी तो सुंदर लगते हैं और कभी लगता है यार ये बदसूरत तो नहीं है, क्योंकि वो वैसे उस लग्न से उसका तनातनी है। मैंने बताया था ये अडप्टिव होता है, शुरुआत में थोड़ा सा कठिन देता है, और खास करके बुद्धि और सर पे चोट के लिए भी लग्न में अग्नि तत्व राशियों में संकट देखा गया। सर पे चोट लग सकती है, निशान आ सकता है, काफी ज्यादा नंबर का चश्मा भी शुरुआत से ही चढ़ सकता है। ठीक हो गया। तो अभी राहु महाराज बैठे हुए हैं अग्नि तत्व राशि में, तो कभी जैसे मैंने बताया ना, जब वो अडेप्टिव होकर सूर्य महाराज हैं, फिर तो आप जानते हैं लग्न में सूर्य का क्या मतलब है, क्या जबरदस्त पर्सनालिटी है। लेकिन वो कहीं भी कभी ऐसा लगेगा यार ये व्यक्ति तो वो नहीं लग रहा है। तो ये जो रूप बदलता है अचानक, इसमें राहु केतु जैसे ग्रहों की बहुत बड़ी भूमिका है। तो आप फिर गच्चा खा जाते हैं, कहते हैं यार ये मैं इसको मैंने देखा था, ये तो कुछ अलग ही रूप दिख रहा है अभी, पहले तो राजा जैसा आया था, अभी एक सेवक जैसा दिख रहा है, या एक माने जो रूप का ध्यान नहीं रख पा रहा है। ठीक हो गया। तो ये अंतर लग्न में जब राहु केतु बैठते हैं तो आपकी कल्पना कई बार आ, माने जो आपने प्रिजम्पशन लगाई है, आपने जो तुक्का लगा रहे हैं, फ्लूक लगा रहे हैं, वो सब गड़बड़ा जाता है। तो इसलिए थोड़ा सा मैं इसमें लगता है। फिर आप ये कह सकते हैं कि भाई अगर अचानक ऐसा बदलाव हो रहा है तो फिर ये इनका प्रभाव है, राहु केतु का प्रभाव है। तो शारीरिक सौंदर्य लग्न में शुभ ग्रह सुखद रूप देगा, जबकि अशुभ ग्रह अच्छे स्वरूप से वंचित कर देगा। यदि लग्न शुभ ग्रह से दृष्ट या युति में हो तो शरीर की प्रसन्नता का आनंद लिया जा सकता है। भाई बहुत बढ़िया है, जैसे लग्न में चंद्रमा बैठे हैं, लग्न में शुक्र महाराज बैठे हैं, अपनी राशि के होके बैठे हैं, बहुत बढ़िया है, पूरा आनंद, संसार का पूरा आनंद। ऐसे लोगों के पास एक पैनी भी नहीं है यदि, तब भी ये सबको आनंदित कर देंगे। ठीक हो गया। तो ध्यान रखना है, क्योंकि लग्न तो अपने आप में ही खुश है ना, लग्न को किसी वस्तु की आवश्यकता नहीं है। भाई अगर हमें प्रसन्न होने के लिए धन पर निर्भर रहना पड़ रहा है, हम कुछ और देख रहे हैं, सैलरी पर निर्भर तो कुछ और देख रहे हैं, भवन सुख देखना पड़ रहा है, माता सुख देखना पड़ रहा है तो कुछ और देख रहे हैं, लेकिन हम ही हमारा सुख है यदि, तो फिर हम लग्न देख रहे हैं। भाई लग्न में स्वराशि का चंद्रमा बैठा है, कोई उस पर बुरा प्रभाव नहीं है, वो तो स्वयं ही आनंद है ना फिर। तो ये मतलब ऐसे लोगों की बड़ी हमें आवश्यकता है। नहीं तो क्या होता है, हम बड़े जोश में भरे होते हैं, लेकिन कई दफा हमारी प्राण दशाएं, सूक्ष्म दशाएं जो सबके साथ होता है, दो दिन के लिए खराब आती हैं, बस हमारी सारी एनर्जी वीक हो जाती है। कहता है यार बड़ा मुश्किल है, जबकि उसकी महादशा अच्छी चल रही है, लेकिन वो दो दो के अंत, अंतर से कई बार जो डिप्रेसिव हो जाता है, उसके लिए ऐसे लोगों का साथ रहना बड़ा जरूरी है। लग्न में यदि कोई स्वराशि के ग्रह बैठे हुए हैं अपनी राशि के, खास करके जैसे मैंने बताया, ये तो चंद्रमा है, जैसे शुक्र है, ये तो बड़ा प्रसन्न रहने वाले हैं। सूर्य भी जब हम बात करते हैं एक प्रकार राज करने की, तो लग्न में सूर्य स्वराशि का है, उच्च का है, तो वो जो राज करने की स्पिरिट है वो एक पैदाइशी बॉस है। वो लग्न का सूर्य आदेश वो देगा और आदेश उसका माना भी जाएगा। अगर वही सैड होकर आदेश देगा, डेबिलिटेटेड होकर देगा, तो आदेश तो देगा लेकिन सामने वाला उस आदेश को एक्सेप्ट नहीं करता है, तो द्वंद्व पैदा होता है। ठीक हो गया। तो फिर चौथा भाव, यदि लग्नेश बुध, गुरु, शुक्र कोण या त्रिकोण में हो, ठीक हो गया भाई, लग्नेश भी हमारा विष्णु हाउस यानी कोण में है और उनके साथ साथ बुध भी, गुरु महाराज यानी जो सभी के लिए प्राकृतिक रूप से जो सौम्य ग्रह, लाभकारी ग्रह, नेचुरल बेनिफिक प्लैनेट जो माने जाते हैं, वो भी सेंट्रल हाउसेज या त्रिकोण हाउसेज, विष्णु और लक्ष्मी हाउसेज में बैठे हैं, तो जातक दीर्घायु, धनवान, बुद्धिमान और राजा का प्रिय होता है। ठीक हो गया। यदि लग्नेश चर राशि में हो और शुभ ग्रह से दृष्ट हो तो प्रसिद्धि, धन, प्रचुर सुख और शरीर की सुख सुविधाएं प्राप्त होंगी। अभी ये हालांकि इसमें स्थिर राशि का भी महत्व है, द्विस्वभाव का भी महत्व है, लेकिन जैसे मैंने बताया ना, कई मामले में हमने जो चर राशियां हैं उनमें ये जो वेरिएशन है वो ज्यादा होता है। इस कारण से कई दफा ऐसा ऑब्जर्वेशन में आता है कि वो सांसारिक दृष्टि से जिसको वो बोलता है कि भोग या आनंद, वो ज्यादा महसूस करने लग जाता है। जैसे एक स्थिर प्रवृत्ति, एक जैसा, तो वहां पर जब हम बोलेंगे कि भाई ये मिठास आई फिर खटास आई, वो बहुत ज्यादा ऑब्जर्वेशन। लेकिन चर का तो मतलब ही यही है जहां बार बार बदलाव होता है। इस कारण से वो कई मामले में यदि चर लग्न है और वहां शुभ लग्नेश की स्थिति है तो जो आप तुलना करेंगे तो ये वाली जो परिभाषा मैंने बताई थी कि चाय मीठी है उसके बाद भी मीठा पीते हैं, तो ज्यादा मीठा चाय मीठी होने के बाद भी नहीं लगता है। लेकिन जो चर प्रवृत्ति है वो बदलाव पसंद करता है, तो खुद ही वो आर्टिफिशियली उस चाय के पीने से पहले ही वो अपनी जीभ को कड़वा कर लेता है ताकि वो मीठे का अनुभव ज्यादा हो जाए। तो चर प्रवृत्ति वाले जो लग्न है वो उस सांसारिक सुख का अनुभव ज्यादा करने का प्रयास करते हैं। ठीक हो गया, वेरिएशन की जो मैं बात बता रहा था। तो चर राशि में हो और शुभ ग्रह से दृष्ट हो तो प्रसिद्धि, धन, प्रचुर सुख और शरीर की सुख सुविधाएं प्राप्त होती हैं। ऐसे लोगों को हम चाहे जगह परिवर्तन की बात करें, वो कई दफा तो वो बार बार अपने घर में ही जगह माने बदल बदल कर सुख का अनुभव करने लग जाते हैं। जैसे कोई व्यक्ति घर बदलता है तो फिर वो नए घर का आनंद लेता है। अभी चर प्रवृत्ति वाले लग्न है, और जैसे मैंने बताया कि सुख, उसको आनंद के लिए लग्न में स्वराशि का चंद्रमा है, जैसे उसको आनंद के लिए किसी चीज की आवश्यकता ही नहीं है, अपने में ही वो तो आनंद है ना। तो क्या करता है, जो उसके पास जितना भी रिसोर्सेज है उसी को यूटिलाइज करता है और प्रसन्न होता रहता है। तो प्रसन्न होना तो बहुत बड़ी बात है। पता लगा उसके पास चाहे एक छोटा सा कमरा है, उसी में चीजों को आगे पीछे करता है, कहता देखो आज मैंने एक नया लुक दे दिया, देखा मेरा बेड एकदम नया लुक में आ गया, पहले यहां था आज वहां चला गया। तो ये वाला जो वेरिएशन है ये चर प्रवृत्ति की खास बात है, अपने ही उसी उसी रिसोर्सेस को थोड़ा बहुत अल्टर करके आनंद लेता है। तो भाई आनंद तो, क्योंकि हम तो परमात्मा का ही अंश है ना, आनंद परम, परमानंद स्वरूप हम है, वही परमा परमात्मा का अंश है, इसीलिए आनंद तो हमें आनंदित तो रहना ही चाहिए। ठीक हो गया। तो सुख सुविधाएं, यदि बुध, गुरु या शुक्र लग्न में चंद्र के साथ हो या लग्न से कोण में हो तो व्यक्ति राजसी चिन्ह, ठीक हो गया, भाग्य से संपन्न होगा। भाई उसको आ, उस पर राजा प्रसन्न रहता है। हम राजा आज के फॉर्म में कह सकते हैं भी हमें गवर्नमेंट ऑफिस के साथ हमारा अच्छा रिलेशनशिप है, जो भी आपके अधिकारी लोग हैं, अच्छे संपन्न लोग हैं, वो आपसे बड़े प्रसन्न रहते हैं। ठीक हो गया। यदि बुध, गुरु या शुक्र लग्न से चार, सात, दसवें स्थान पे हैं या लग्न में चंद्र के साथ हो तो जातक शाही भाग्य का आनंद लेगा। तो वो भी वही लगभग है, उसी को ही अलग अलग शब्दों में रखा गया है। ठीक हो गया। तो क्योंकि एक, चार, सात, दस ही हमारे kundli का कोण माना गया है। ठीक हो गया, कोण और त्रिकोण। त्रिकोण में फिर हम पांच नौ को भी शामिल कर लेते हैं। पांचवा भाव, अभी इसमें अलग से भी दो सूत्र दिए गए हैं कि हम कई दफा ट्विंस के लिए ये देखना चाहते हैं भाई ये जो चार्ट है ये जुड़वा बच्चे हो सकते हैं, तो क्या देखते हैं। हालांकि बहुत सूत्र है, उनमें से अभी एक सूत्र ये भी है, जुड़वा बच्चों का जन्म जिस जातक के पास सूर्य चतुष्पद राशि में हो, यानी चार पैर वाली राशियां कौन कौन सी हैं? एक यानी मेष राशि, दो वृष राशि, पांच यानी सिंह राशि, नौ नौ राशि, नवी राशि कौन सी है? धनु राशि। ठीक हो गया। धनु राशि का अंतिम पंद्रह डिग्री, याद रखना शुरुआत के पंद्रह डिग्री नहीं, अंतिम, यानी अगर धनु राशि के सोलह डिग्री में सूर्य है तो हम कहेंगे कि वो चतुष्पद में है। लेकिन यदि धनु राशि के वो चौदह डिग्री पर है तो फिर हम ये कहेंगे कि भाई ये उसका पूर्वार्ध है। ठीक हो गया, तो ध्यान देना, क्योंकि धनु राशि आगे से ऐसा लगता है जैसे एक मनुष्य है जिसके हाथ में धनुष है, पीछे से वो लगता है एक एक अश्व जैसा है, घोड़े जैसा है। तो पिछला हिस्सा है उसको चतुष्पद मानना है, अगले हिस्से को द्विपद मानना है। साथ साथ दसवीं राशि, दसवीं राशि कौन सी है? मकर राशि। ठीक हो गया, तो मकर राशि को भी चतुष्पद, तो सूर्य चतुष्पद राशि में है, जबकि अन्य ग्रह द्विपद राशि, तीसरी राशि यानी मिथुन राशि, छठी राशि यानी कन्या राशि, सातवीं राशि यानी तुला राशि और नवी राशि यानी धनु राशि का पूर्वार्ध, इन राशियों में बाकी के ग्रह बलवान हैं, तो फिर हम कह सकते हैं कि ये बच्चा जुड़वा है। इसी प्रकार से आपने ये भी सुना होगा कि अश्वनी नक्षत्र का भी कुछ इसी प्रकार का कहा जाता है कि भाई अगर बली होकर चंद्र नक्षत्र अश्वनी है या लग्न नक्षत्र बली होकर अश्वनी है, तो जातक या तो खुद जुड़वा है या उसके जीवन में कोई ऐसा मित्र है, परम मित्र, जिसके सारे कैरेक्टरिस्टिक्स उससे डिट्टो मैच करते हैं। मतलब ऐसा हो सकता है कि आपका यदि आ, कोई लग्न राशि है तो आपका कोई ऐसा मित्र उसका भी लग्न राशि वही है। तो ये ऐसा, क्योंकि अश्विनी कुमार हम ट्विंस जुड़वा मानते हैं। ठीक हो गया। तो इसी प्रकार से एक सूत्र ये भी है कि ये जुड़वा होने की बात इसमें देखी जा सकती है। फिर आगे तीन माताओं द्वारा, अच्छा इसमें मुझे एक बात का और उत्तर देना था। हम जब ये मानकर ही चलते हैं, मतलब एकदम हंड्रेड परसेंट श्योर हैं हम कि भाई हमारे जो बर्थ डिटेल हमें प्राप्त हुई है वो तो गलती हो ही नहीं सकती है, तो फिर एक प्रकार का ये दुराग्रह भी कहा जा सकता है। कई दफा मैंने देखा है पैंतीस पैंतीस चालीस चालीस साल का व्यक्ति है और उसको चालीस साल बाद पता लगा कि मेरा बर्थ डिटेल उस टाइम पर गलत नोट किया गया था। तो जो लग्न से कई दफा अपना वीडियो देखते हैं या अलग अलग ग्रह की प्लेसमेंट देखकर ये विचार करते हैं कि ये ज्यादा फिट क्यों नहीं हो रहा है, इसका मतलब आप एक बार फिर से आपका जो बर्थ डिटेल है वो चेक करें, या आपका संधि काल में जन्म तो नहीं है। जैसे 28 डिग्री का आप मान रहे हैं आपका उदित लग्न है, उनतीस डिग्री का मान रहे हैं, एक डिग्री का मान रहे हैं, तो हो सकता है वो एक डिग्री ना हुआ हो, उससे पहले ही आपका जन्म हो गया हो, लेकिन बाहर सूचना मिली तब तक वो एक डिग्री लग्न बदल गया। माने आपका जन्म वैसे मीन लग्न में हुआ, लेकिन वो संधि काल था, माने लग्न उस समय बदल ही रहा था। तो जब तक आपको बताया गया, आपने जो टाइम नोट किया वो मेष लग्न आ गया। तो जब कभी कोई लग्न हमसे बहुत बड़ा अंतर आ रहा है, इसलिए कोई ऐसा माने ज्यादा वो रूढ़ नहीं हो जाना कि यार नहीं मैं तो इस चीज पर मानता ही नहीं हूं। अरे आप पहले ये तो चेक कर लें कि जो आपको बर्थ डिटेल दिया है वो करेक्ट है भी या नहीं, क्योंकि jyotish शास्त्र जिस व्यक्ति के लिए जो उसका जानकार है वही उसकी एक्यूरेसी का पालन करने का प्रयास करेगा, और जिसको उससे कोई ज्यादा मतलब नहीं है वो तो बस ये देखता है हाँ भाई जन्म हुआ है, एक मोटा मोटा टाइम नोट कर लो। और मैंने भी ये ऑब्जर्व किया कि अगर मेरे पास कोई ऐसा समय आता है जो एकदम माने जैसे आठ बजे जन्म हुआ है जी, एकदम आठ बजे जन्म हुआ है, साढ़े सात बजे, वहां पर गलती की गुंजाइश रहती है। अगर आपका जन्म ऐसा आप बता रहे हैं कि सात बजकर बाईस मिनट, और कई तो इतने एक्यूरेट है सात बजकर बाईस मिनट तेईस सेकंड, तो फिर तो वो काफी ज्यादा सावधान रहकर उसने जन्म समय पालन किया उसका, ठीक हो गया। और इसमें इसीलिए माने एक, एक फ्लेक्सिबिलिटी आपको रखनी चाहिए कि अगर कभी कुछ ऐसा मुझे पता लगे, मैं थोड़ा रिसर्च करूं, तो उसको करेक्ट करने के लिए मैं तैयार रहूं कि मेरे दादी मां से मुझे पता लगा कि नहीं आप संध्या नहीं, आप तो रात्रि में जन्म हुआ था आपका, संध्या काल यानी जब सूर्य अस्त हो रहा था, जातक ऐसा मान रहा था कि जब सूर्य अस्त हो रहा था तब उसका जन्म हुआ था, लेकिन उसके दादी मां ने बताया कि नहीं नहीं, वो आपके माता जी को संध्या काल में एडमिट कराया गया था, लेकिन आपका जन्म हुआ था मध्यरात्रि में या अर्धरात्रि, इस प्रकार से। तो ये भी कई दफा ऐसा होता है, तो इसलिए उसके लिए बिल्कुल हमें तैयार रहना चाहिए। तीन माताओं द्वारा पाला जाना, माने कई दफा हमारा पालन पोषण इसमें ऐसा भी हो जाता है कि भाई मेरी माताश्री तो वही है, लेकिन किसी कारणवश उनको मेरे जन्म के तुरंत बाद कहीं जाना पड़ा और उसके बाद मेरा पालन पोषण किसी चाचा ताऊ के फैमिली में हुआ। तो ये भी हम एक सूत्र है, हालांकि ऐसे कई सूत्र हैं, उनमें से एक सूत्र ये है, तीन माताओं द्वारा पाला जाना। यदि सूर्य और चंद्र एक ही भाव में मिलते हैं, ठीक हो गया, सूर्य और चंद्र एक ही भाव में मिलते हैं और एक ही नवमांश में है, जो उसका डी नाइन चार्ट है वहां भी एक ही नवमांश में है, तो जातक का पालन पोषण उसके जन्म पहले, जन्म के यानी शुरुआत के तीन महीनों तक तीन अलग अलग परिवारों द्वारा या तीन अलग अलग माताओं द्वारा किया जाता है। इसमें फिर मैं वही बता रहा हूं कि अच्छे से अपना बर्थ जो डिटेल है वो आपको पता होना चाहिए। अभी मान लीजिए आप कोई बर्थ डिटेल उस पर अप्लाई हो रहा है अच्छे से, बट आप अपने बर्थ डिटेल को सही से नहीं जानते हैं, आपको मतलब हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं है कि मेरा बर्थ डिटेल सही होगा, तो फिर इसमें गलती की गुंजाइश है। वो एक विंडो भी आप ओपन रखिए कि अगर गलती होती है तो मैं इसको रिवाइज कर सकूं या इसको चेंज कर सकूं। तो ये कुछ सूत्र हमने Brihad Parashar Hora Shastra से लिए और आप लोगों के साथ शेयर करें। इसी प्रकार से अब हम जो हमारे मूल ग्रंथ हैं वो आप लोगों के सामने श्लोक अर्थ सरल हिंदी भाषा में रखते रहेंगे। आपको ये प्रयास हमारा कैसा लग रहा है कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री भगु पराशरा, जय श्री शुक्राचार्य, नमस्कार।